बीजेपी सांसद और मेयर से क्यों बीच रास्ते लड़ पड़ी रविंद्र जाडेजा की पत्नी? क्या मोदी से मिलते ही भूल गई मर्यादा या असली कहानी कुछ और है? अमित शाह तक पहुंच गई rivaba jadeja की शिकायत, वर्ल्ड कप से कट जाएगा जडेजा का पत्ता, पत्नी की सजा भुगतेंगे रविंद्र जडेजा। कभी कहा औकात में रहो, कभी कहने लगी होशियार न बनो, अचानक क्या हो गया? पति के पांव छूने वाली संस्कारी rivaba अचानक बीच सड़क सांसद से क्यों भिड़ गई? jamnagar उत्तर से बीजेपी विधायक rivaba एक सार्वजनिक कार्यक्रम के दौरान खास मेहमान के तौर पर पहुंची थी, लेकिन तभी उनके गुस्से वाला वीडियो किसी ने डाल दिया। इस वीडियो में बीजेपी विधायक rivaba jadeja की mayor-binaben-kothari और स्थानीय सांसद poonam-madam के साथ बहसबाजी हो गई। वीडियो में rivaba jadeja औकात में रहने और ज्यादा स्मार्ट न बनने की बात कहती नजर आई। अचानक ऐसा क्या हुआ कि rivaba jadeja का गुस्सा आउट ऑफ कंट्रोल हो गया? इस एक तस्वीर को देखिए। इस तस्वीर में rivaba jadeja अपने पति रविंद्र जडेजा के पांव छू रही हैं, सिर पर पल्लू है। rivaba के इन संस्कारों को जिसने भी देखा वो उनकी तारीफ ही कर रहा था। ये तस्वीर इसी साल की है और तब की है जब आईपीएल में चेन्नई सुपर किंग्स ने रविंद्र जडेजा के चौके की वजह से विजेता बनी थी। लेकिन उसके कुछ ही महीनों बाद rivaba jadeja की एक दूसरी तस्वीर लोगों के सामने आ गई। इस तस्वीर में rivaba jadeja गुस्से में है और अपने पास खड़ी दो महिलाओं को कुछ कह रही हैं। यहीं से पूरी कहानी शुरू होती है। दरअसल ये वीडियो 15 अगस्त का बताया जा रहा है। इस वीडियो को जिसने भी देखा उसने rivaba jadeja को ही दोषी मान लिया, पर कहानी यहाँ पर उल्टा है। असली कहानी जानकर आप ही हैरान रह जाएंगे। दरअसल रविंद्र जडेजा की पत्नी और jamnagar नॉर्थ से विधायक rivaba jadeja और स्थानीय मेयर मारी माटी मारो देश कार्यक्रम में पहुंचे। इस कार्यक्रम में शहीदों को श्रद्धांजलि दी जानी थी। सांसद और मेयर ने श्रद्धांजलि तो दी, लेकिन उन्होंने अपने जूते और चप्पल नहीं उतारे। rivaba jadeja की बारी आई तो वो जूते और चप्पल उतारकर श्रद्धांजलि देने पहुंच गई। उनके ऐसा करने पर सांसद ने कुछ कमेंट कर दिया। rivaba jadeja ने जूते चप्पल पहनकर श्रद्धांजलि देने की एक्ट पर सवाल उठाया। बस फर्क क्या था, jamnagar mayor-binaben-kothari से बहस होने लगी। इसके बाद rivaba भड़क गई। इस झगड़े को देखते हुए जब सांसद poonam-madam बीच बचाव करने आई तो rivaba jadeja ने उन पर भड़कते हुए कहा, ये सब बवाल उनकी वजह से ही हुआ है। rivaba ने सांसद poonam-madam से कहा, आप ही हैं जिन्होंने इस मुद्दे को सुलगाया और आप ही आग बुझाने की कोशिश कर रही हैं। आपने सार्वजनिक स्थल पर मेरे लिए स्मार्ट, ओवर स्मार्ट जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया और मुझे इससे कोई मतलब नहीं। वीडियो में देखा जा सकता है कि एक पुलिसकर्मी rivaba और अन्य महिला नेता को शांत कर रहा है। हालांकि इस झगड़े के बाद कई पत्रकारों ने rivaba से इसकी वजह जाननी चाहिए। rivaba ने जवाब दिया कि जब वो अपने जूते उतार रही थी तब दूसरी महिला नेता ने उनको लेकर कुछ टिप्पणी की और कहा कि देश के प्रधानमंत्री हों ये राष्ट्रपति, वो भी ऐसे कार्यक्रम में आने पर अपने जूते चप्पल नहीं उतारते, लेकिन ओवर स्मार्ट लोग अपने जूते चप्पल उतार देते हैं। सांसद के इस बयान से उनको गुस्सा आ गया और rivaba ने पत्रकारों से कहा, जब बात आत्मसम्मान की हो तो मैं अपने बारे में ऐसे बयान नहीं सुन सकती। rivaba jadeja ने 17 अप्रैल 2017 को रविंद्र जडेजा से शादी की थी। इन दोनों की मुलाकात एक पार्टी में हुई थी। रविंद्र जडेजा से मिलने से पहले rivaba उनकी बहन नैना की बहुत अच्छी सहेली थी। rivaba एक समाजसेवी भी रह चुकी हैं और कई बार उनके काम की तारीफ खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह कर चुके हैं। rivaba jadeja को रीवा सोलंकी के तौर पर भी जाना जाता है। उन्होंने राजकोट के Atmiya institute of technology and science से मैकेनिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई की। साल 2019 में बीजेपी की सदस्य बनने से पहले वो राजपूत संगठन करनी सेना की महिला इकाई के अध्यक्ष थी। rivaba jadeja के चाचा हरि सिंह सोलंकी गुजरात के कांग्रेस नेता है। 2022 के गुजरात चुनाव में rivaba को jamnagar से मौका मिला और वो रिकॉर्ड मतों से चुनाव जीत गई।